एक भी बूंद तेल या घी नहीं लगेगा और रात भर पानी पर चलेगा दिया। बहुत ही अच्छे से देख सकते हो कितने अच्छे से दिए जल रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ पानी के। एक बार ज़रूर आप भी बना के देखिए, बहुत ही सुंदर लगेंगे। सब आपको पूछेंगे कि आपने दिए कैसे बनाए। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। तो देख सकते हो यहाँ पे मैंने लिया है मिट्टी का दिया। चाहो तो यहाँ पे आप मिट्टी का दिया यूज़ कर लीजिए या फिर इस तरीके के कांच के ग्लास, कटोरी जो भी आपके पास है उसका भी यूज़ कर सकते हो, जिससे कि डेकोरेशन में भी ये बहुत सुंदर लगता है। तो चलिए देखते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हमें डालना है पानी, बिल्कुल नॉर्मल पानी लेना है और जो भी आप बर्तन ले रहे हो उसके बिल्कुल ऊपर तक पानी आना चाहिए। तो मैंने दो ग्लास या कटोरी में डाला है और यहाँ पे हमने जो दिया रखा है इसके अंदर भी डाला है। हम यहाँ पे अलग-अलग तरीके के दिए बनाएंगे, जो कि पानी पर चलने वाला दिया भी होगा और भी दो तीन तरीके के दिए मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इसे डेकोरेशन करने के लिए मैं पानी को थोड़ा कलर करने वाली हूँ। चाहो तो आप ऐसा ही पानी ले सकते हो, पर जैसे कलर करोगे ना और सुंदर लगता है, क्योंकि त्यौहार पे कलरफुल और भी चीज़ें अच्छी लगती है। और हाँ, आप ये वीडियो किस गांव से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुँचा मुझे पता चल सके। तो यहाँ पे मैंने एक पानी में कलर मिक्स किया है ब्लू कलर, और यहाँ पे दूसरे पानी में मैं मिक्स कर रही हूँ रेड कलर, जो कि बहुत सुंदर लगता है। आपके पास कलर नहीं है तो यहाँ पे आप हल्दी कुमकुम डाल के भी कलर को तैयार कर सकते हो। इसके बाद देखिए थोड़ा बहुत डेकोरेशन के लिए आपके पास कुछ बीड्स है, इस तरीके के कुछ भी डेकोर आइटम है, फ्लावर्स है, तो आप इसे डाल सकते हो, या फिर जो आपके घर में फ्लावर्स है, पत्ते है, कुछ भी डाल दीजिए, बहुत सुंदर लगता है, क्योंकि जब इसमें हम दिया जलाएंगे ना और अच्छा लगेगा। या फिर सिर्फ सिंपल आपके पास कुछ फूल है तो पत्तियों को काट के इस तरीके से डाल दीजिए। तो यहाँ पे मैंने कुछ फूल लिए हैं जिसको मैंने तोड़ के इसके अंदर डाल दिया है। इसके बाद देखिए यहाँ पे हमें बनानी है बाती। बाती के लिए बहुत ही आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो यहाँ पे हमें लेना है थोड़ा सा कॉटन और दो तीन तरीके की बाती मैं बताती हूँ। पहले तो एक तो बहुत लोग सिंगल बाती नहीं लगाते, तो डबल बाती कैसे आसान तरीके से तैयार करनी है, तो कुछ इस तरीके से हाथों के ऊपर लेके आप इसे तैयार कर लीजिए, जिससे कि दो बातियाँ तैयार हो जाएगी। तो दोनों मिक्स करके हम इसको बनाएंगे डबल बाती, जो कि बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो यहाँ पे आपके पास अगर पहले से बाती बना रखी है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। और हाँ, चैनल पे नए आए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, ऐसे यूज़फुल वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। तो इस तरीके से मैंने और भी दो तीन बातियाँ बना ली है, आप भी ज़रूर बनाइए और देख सकते हो बिल्कुल आपका घंटों का काम मिनटों में भी हो जाएगा। और दिवाली से पहले आप ये सब तैयारी करके रखोगे तो एंड मोमेंट पे आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एंजॉय आप आराम से कर पाओगे। इसके बाद देखिए बाती बहुत लंबी लग रही थी तो मैंने इसको काट के छोटा कर लिया है, बिल्कुल आपके हिसाब से आप रख सकते हो। इसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए खाली दवाई का पैकेट, जो कि हमारे घर में होता है और अक्सर हम इसे फेंक देते हैं, तो बिल्कुल ना फेंके, इसका बहुत ही कमाल का यूज़ होता है दिए में। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक दो अलग-अलग तरीके के पैकेट लिए ताकि आपको समझ आए कि किसी भी तरीके का पैकेट आप ले सकते हो यहाँ पे।
और यहाँ पे ये दो हिस्से मैंने टैबलेट वाले निकाले, सर्कल वाले, और आपके पास दवाई का पैकेट नहीं है, आप यूज़ नहीं करना चाहते तो आप यहाँ पे सिल्वर फॉइल का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी सिल्वर फॉइल ली है जो कि चार पाँच बार मैंने फोल्ड करके ली है। इसके बाद इसे दो हिस्सों में निकालना है और जैसे कि यहाँ पे दो तीन चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगी, ऑप्शनल है, इसमें से कोई भी एक चीज़ आप यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास ये वाला भी हिस्सा नहीं है तो आप जैसे सिल्वर फॉइल ले लीजिए, और सिल्वर फॉइल नहीं है तो आप कोई भी थोड़ा सा मोटा आपके पास प्लास्टिक होगा तो वो आप यूज़ कर सकते हो। इसके बाद देखिए यहाँ पे हमें टैबलेट रैपर लेना है और उसके बिल्कुल सेंटर में इस तरीके से छेद करना है। बहुत ही आराम से ये छेद हो जाता है और बिल्कुल छोटा या बड़ा ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और जो सिल्वर फॉइल ली है इसको भी हम बिल्कुल इसी तरीके से रेडी करेंगे। तो यहाँ पे ये ना जैसे कि मैंने कहा दो मैंने लिया है तो आप कम ज़्यादा आपके हिसाब से ले सकते हो। और ये देखिए इस तरीके की थोड़ी मोटी वाली पॉलीथीन होती ना, इसका भी यूज़ कर पाओगे, या फिर आपके घर में जो प्लास्टिक बोतल है पानी की उसको भी काट के इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे देख लीजिए मैंने इसको सर्कल शेप दिया है, चाहो तो आप ऐसे ही इसे रख सकते थे, कोई दिक्कत नहीं, पर दिखने में थोड़ा अच्छा लगेगा इसलिए मैंने इसको काट लिया है। अब ये जो प्लास्टिक हमने लिया है ना, इसके भी बीच में हमें छेद करना है, बिल्कुल छोटा सा छेद करेंगे जिससे कि देखिए हम बातियाँ जो बनाई है ना छोटी बड़ी, उसके हिसाब से आपको ये दवाई या फिर जो आपका सिल्वर फॉइल है ये है, तो इसमें आपको इसको छेद बनाना है बाती के हिसाब से छोटा बड़ा। तो बिल्कुल सेंटर में मैंने इसको भी छेद कर दिया है। इसके बाद देखिए यहाँ पे हमें चाहिए सबसे ज़रूरी चीज़, वो है कैंडल। हमारे घर में बर्थडे में बचे हुए बहुत सारे कैंडल्स होते हैं, टुकड़े होते हैं, तो आप उसका यूज़ कर सकते हो, या फिर एक पाँच रुपए की कैंडल मिलती है, बहुत सारे इसमें दिए बन जाएंगे, तो इसका भी यूज़ ज़रूर कीजिए। और पानी पे तैरने वाले दिए कैसे बनेंगे वो तो हम आगे देखने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो मोमबत्ती ली उसको तोड़ के एक बर्तन में डाल दिया है और इसको हम अच्छे से गर्म करेंगे। कुछ ही सेकंड में ये पिघल जाता है। और ये जो मोमबत्ती का लिक्विड है ना, इसको देखिए हमें कैसे यूज़ करना है। तो यहाँ पे हमने जो बातियाँ तैयार करके रखी ना, ये हमें मोमबत्ती के लिक्विड में इस तरीके से डिप करके लेनी, जिससे कि इसके ऊपर मोमबत्ती लग जाएगी। कुछ ही सेकंड में हमारी ये बातियाँ भी तैयार हो जाती है। एक बार आप दिवाली से पहले इस तरीके से बहुत सारी बातियाँ डिब्बे में भर के रखोगे ना, तो दिवाली के दिन आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो यहाँ पे देखिए अब ये जो टैबलेट का मैंने लिया था हिस्सा, तो थोड़ा सा मैंने इसको शेप दे दिया है ताकि आपका जो दिया छोटा बड़ा है ना उसके हिसाब से आप इसे छोटा बड़ा ले सकते हो। तो बीच में जो हमने छेद करा था ना, वो हमने इस तरीके से इसीलिए करा था कि इसमें हम बाती डाल पाए। तो देख सकते हो बात बहुत आराम से इसमें ये बाती चली जाती है। और आपने देखा होगा इस तरीके के टूल्स आते हैं मार्केट में जिससे कि बाती बीच में स्टैंड कर पाती है, पर हमने इसे घर पे ही बनाया है, वो भी पुराने ख़त्म करे हुए जो दवाई के रैपर होते हैं उससे, और बहुत ही अच्छे से स्टैंड करता है, बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं होगी। और पानी पे तैरने वाले दिए तो हम बनाने वाले, उससे पहले देखिए मार्केट जैसे अगर आपको कैंडल चाहिए, मोमबत्ती वाले दिए, तो आप घर पर इस तरीके से बना सकते हो। दूसरा दिया देखिए यहाँ पे सिर्फ दिए के अंदर मैंने पानी डाला है और जो मोमबत्ती से हमने तैयार की बाती वो इस तरीके से रखी है। चाहो तो आप देख सकते हो जैसे मैंने कैंडल के ऊपर भी थोड़ा बहुत इस तरीके से फूलों से सजाए से आप डाल सकते हो, बहुत सुंदर लगेगा। या फिर जो हमने पानी के अंदर जो बाती रखी ना, आप इससे सामने की तरफ रखिए, या फिर जो हमारा दवाई का रैपर है उसे ले लीजिए। दूसरा वाला रैपर मैंने लिया है और उसके छेद में बाती को डाल दिया है। और अब देखिए जो पानी वाले दिए ना वो भी हम इस तरीके से तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल सेंटर में इस तरीके से आपको डालना है बाती को और बिल्कुल सेंटर में खड़ी हो जाती, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। अब देखिए जो हमने सिल्वर वाले जो रेडी किया था ना हिस्सा, उसे हमें डालना है बाती को, जो कि नॉर्मल बाती है कॉटन की, और मैंने इसको इस तरीके से डाल दिया है। अब यहाँ पे देखिए हमें क्या करना है, सबसे ज़रूरी जो प्लास्टिक वाला हिस्सा है मैंने इसके भी अंदर बाती डाल दी है। और यहाँ पे हमें चाहिए अगली चीज़ जो कि है थोड़ा सा ऑयल। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पानी से हमने एक दिया बनाया है, दो बूंद तेल से दिया बनाएंगे और पूरा तेल का भी दिया हम बनाएंगे। तो यहाँ पे लगभग चार प्रकार के दिए हमने बनाए हैं और जो दिया हमने तेल से बनाया उसके बीच में बाती रखने के लिए भी मैंने सिल्वर फॉइल को रख दिया है, जो कि बहुत ही आराम से स्टैंड हो पा रहा है, आप देख सकते हो। और यहाँ पे तो ये रेडी हो चुका है, वो पानी वाला दिया है जिसमें हमने बिल्कुल भी ऑयल नहीं डाला है। और ये दो ग्लास वाले जो दिए हैं ना वो हमने दो बूंद ऑयल सिर्फ और सिर्फ डाल दिया है और उसी के बीचों बीच हम डालेंगे ये वाली बाती। ऑयल से मैंने ऊपर की तरफ भी बाती को गीला कर दिया है। आप देखते ये कैसे काम करता है, इतने सुंदर दिए लगेंगे ना कि आप सब देखते रह जाएंगे, सब आपको पूछेंगे कि आपने कैसे बनाया। बहुत सुंदर लगता है, आप भी एक बार ज़रूर बनाइए। और देख सकते हो एक ही बार में ये जलने लगे हैं। यहाँ पे बहुत ज़्यादा हवा है तो मैं आपको थोड़ा सा इसे साइड में लेके दिखाती हूँ और आप इसे डेकोरेशन के लिए यूज़ कर सकते हो। किसी भी तरह से आप घर में इसे जलाइए, बहुत सुंदर लगेंगे। और देख सकते हो कितने शांत अच्छे से जल रहे, बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं आ रही है। और अलग अलग तरीके के चार दिए हमने यहाँ पे देखे, जो भी आसान लगे, जो आपको अच्छा लगे उस तरीके से आप घर पे ज़रूर बना के देखिए। और देख सकते हो कितने आराम से जल रहे और बहुत देर तक जलते हैं। एक बार मेरे कहने पे बनाइए और आप देखकर हैरान हो जाओगे। और हाँ, वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। साथ ही में आपको कौन सा दिया अच्छा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और सबको हैप्पी दिवाली, दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आप एंजॉय कीजिए। और हाँ, पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से थैंक यू.